Hello Friends, मेरा नाम वेशाले सिना है और आज हम बात करने जा रहे हैं चार्ट डॉक्यूमेंट की तो चार्ट डॉक्यूमेंट बेसिकली क्या होता है कि जब आपका जो डॉक्यूमेंट है वो काले पड़ जाते हैं जलने की वज़ज़ से तब हम हुने चार्ट डॉक्यूमेंट कहते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उनका जो और्गैनिक मटीरियल होता है वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाता है और सिफ इन और्गैनिक ऐशी बसता है इनकी अपियरेंस इस बात पर डिपेंड करते हैं पेपर में किस तरह के फिलर्स का यूज किया जाता है और इंक के इन और्गैनिक कंपोनेंट पे अब देखिए कि ये जनरली कौन से टाइप के केसे में हमको मिलेंगे ये जनरली आर्सन के केस में डिटेक्ट होते है आर्सन मतलब होते है कि जबर्दस्ती का आग लगा देना जिसमें अगर सबूर डॉक्यूमेंट के रूप में होंगे तो जो कल्प्रिट होगा वो ट्राय करेगा कि वो इन डॉक्यूमेंट को डिस्ट्रॉइ कर दे अब हम बात करते हैं इनके केरेक्टर स्टिक्स की तो डॉक्यूमेंट गर्मी की वज़े से काला पड़ जाता है इनकी जो एजेस होती है वो कर्ल हो जाती है डॉक्यूमेंट काफी फ्रिगाइल हो जाता है ऐसा मतलब की हाथ लगाती है एक दम चूरा-चूरा हो जाए अब हम बात करते हैं इनके एक्जामिनेशन की तो दो मेथर्ड यूस किया जाता है पहले मेथर्ड का नाम है फोटोग्राफिक मेथर्ड इसमें सबसे पहले यूस किया जाता है कंटेक्ट प्रॉसेस का एक्चूली जो चार्ट डोक्यूमेंट होते हैं वो गैसे इमीड करते हैं जिससे फोटोग्राफिक इमल्शन में लेटेंट इमेजिस रिकॉर्ड हो जाते हैं नेक्स्ट मेथर्ड है फिल्टर फोटोग्राफि इसमें हम डीब ब्लो फिल्टर और कमर्शल फिल्म का यूस करते हैं और ये कॉंटेक्ट प्रॉसेस से फास्ट होता है इंफ्रारेट फोटोग्राफि जो होती है वो एक non destructive technique होती है ये दो factor पर depend करता है कि कौन से type का ink हम use कर रहे हैं और वो paper कितना जला हुआ है अब हम बात करते हैं दूसरे method के बारे में जिसका नाम है visual method इसमें हम सबसे पहले use करते हैं reflectivity method जिसमें हम burn document को control light source में different different angle में examination करते हैं next method है alcohol glycerine five parts of rubbing alcohol लेंगे और तीन part of glycerine यूस करते हैं then हम उसमें documents को डुबा देंगे इसमें हम reflectivity value को calculate करते हैं ये एक simple और rapid technique होती है next method है silver nitrate method इसमें हम चार्ड इसे चेर्वेल नाम के एक scientist ने develop किया था और इसमें क्या करते हैं कि जो burn paper होता है उसके उपर पहले glass plate रखते हैं फिर उसके नीचे glass plate रखते हैं उसके बाद हम उसमें 5% silver nitrate डालते हैं और फिर उस fragment को छोड़ देते हैं fragment को छोड़ने के बाद क्या होता है कि उसमें writing develop हो जाती है और वो जो writing होती है वो black color में develop होती है जब हम यह method कर रहे होते हैं तो हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वो जो sample है उसको sunlight से बचा के रखना है तो thank you guys please like, share and subscribe अगर आपको ऐसी और videos चाहिए stay tuned